Good evening. Lens makers formula उस दिन बताया था हमने, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वो क्वेश्चन लगातार आया हुआ है। पहले मैंने कहा कि बिहार बोर्ड में तीन से चार बार, CBSE में तीन से चार बार नया क्वेश्चन आया हुआ है। पहले तो जितना बार आया है वो अलग बात है। और आज हम बता रहे हैं आपको लेंस फार्मूला कन्वेक्स लेंस के लिए, give derivation for lens formula. यहाँ पे देखो कभी-कभी क्या होगा, कभी ये रियल इमेज, इमेज के लिए पूछ देगा, कभी ये वर्चुअल इमेज के लिए पूछ देगा। आता है क्वेश्चन, याद रखना इस क्वेश्चन आता है। सीधा से यहाँ पे क्या है कि हमने बोला कि लेंस फार्मूला के लिए डेरिवेशन दो। रियल इमेज के लिए हमने बात किया है, ये हमने यहाँ पे बनाया हुआ डायग्राम तुम्हारा। रियल इमेज का बहुत सारा कंडीशंस है, लेकिन जिसमें इच्छा हो उसी में हम बना सकते हैं। जरूरी नहीं कि हम इसी फिगर में बनाए, ऐसा भी कर सकते हैं। हम यहाँ पर ऑब्जेक्ट रख देंगे, बियॉन्ड टू एफ जाएगा, जो रियल इमेज बनेगा उस पर भी हम बना सकते हैं। रियल इमेज में किसी भी कंडीशन में हम बना सकते हैं। यहाँ पर हमने बोला है कि ए बी हमारा ऑब्जेक्ट है जो टू एफ डैश के बाहर है, लेंस में टू एफ डैश के बाहर हमारा ए बी है, और यहाँ एफ और टू एफ के बीच हमारा ए, ए डैश बी डैश हमारा इसका रियल इमेज बना हुआ है। तो हमको ये देखना है कि हमने यहाँ पे कहा ये हमारा ऑप्टिकल सेंटर है, सी हमारा क्या है, ऑप्टिकल सेंटर है, प्रकाश केंद्र जिसको कहते हैं, ये हमारा कन्वेक्स लेंस है। तो इस ऑप्टिकल सेंटर से ये ए हमारा है, ए हमारा यहाँ पे है, ए बी हमारा ऑब्जेक्ट है, बी हमारा ये है, तो ए बी ऑब्जेक्ट है और ए डैश बी डैश हमारा इमेज। यहाँ से लेंस से ऑप्टिकल सेंटर से, ऑप्टिकल सेंटर से इस ऑब्जेक्ट की दूरी यू, यू माना यहाँ पे। और ये हमारा देख लो, ये फोकस हमारा है सी से एफ के बीच की दूरी, फोकल लेंथ, फिर सेंटर ऑफ कर्वेचर से वक्रता त्रिज्या से इमेज के बीच की दूरी भी, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ देखना है कि इसके साइन कन्वेंशन की बात यदि करेंगे तो याद रखना कि ये यदि हमारा नंबर लाइन है, ये नंबर लाइन है तो इस साइड जितने भी होंगे वो पॉजिटिव होगा, इधर जो भी होगा हमारा ये हमारा निगेटिव होगा, ठीक है। इस साइड हमारा पॉजिटिव होगा, इधर पॉजिटिव होगा, इधर निगेटिव होगा। देखो इसमें कन्वेक्स लेंस में फोकस जो है हमारा, फोकल लेंथ हमारा पॉजिटिव है, यहाँ से इमेज की दूरी है ये हमारा निगेटिव है, यहाँ से ऑब्जेक्ट हमारा है वो हमारा निगेटिव है। इमेज हमारा यहाँ से यहाँ तक पॉजिटिव होगा, फोकल लेंथ हमारा पॉजिटिव होगा क्योंकि इधर इसको हम ओरिजिन मान लिए हैं, ये दाईं साइड है। बाईं साइड हमारा यहाँ है सी से लेके ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है, तो सी से ऑब्जेक्ट के बीच की दूरी को हमने यू माना, जो क्या होगा, निगेटिव होगा। सीधा से यहाँ पर हम लोग लिखेंगे कि A dash B dash, A dash B dash is the real image, is the real image of object या ऑफ एन ऑब्जेक्ट ए बी, ठीक है।
ए बी ऑब्जेक्ट का ये A dash B dash real image. और फ्रॉम फिगर यहाँ पे चलो, फिगर की बात करेंगे, सी से ए, सी हमारा क्या है, सी सेंटर ऑफ कर्वेचर है। सी क्या है, C is the centre of curvature, C is the centre of curvature, centre of curvature, वक्रता त्रिज्या या वक्रता केंद्र, सेंटर ऑफ कर्वेचर हमारा है, ठीक है। और यहाँ से हम लिखें ऑब्जेक्ट डिस्टेंस सी से ए, वक्रता त्रिज्या केंद्र से या सेंटर ऑफ कर्वेचर से ये बॉडी के बीच की दूरी, ऑब्जेक्ट के बीच की दूरी को हम लोग यू कहते हैं। फ्रॉम फिगर चलते हैं यहाँ पे, पहले फ्रॉम फिगर चलो, फ्रॉम फिगर, फ्रॉम फिगर हमारा है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, यहाँ पे लिख लेंगे object distance equal to C A, object distance equal to लिखोगे C A equal to minus U, देख लो यहाँ पे C A equal to minus U, क्योंकि हमारा बाईं साइड है। Image distance C A dash, image distance, distance C A dash, ये हमारा भी होगा, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक इमेज है जो हमारा दाईं तरफ है, ये भी होगा। Focal length C F, focal length C F बराबर क्या होगा, एफ होगा, क्योंकि ये भी हमारा इधर इस साइड में है जो हमारा पॉजिटिव है। अब हम फिगर से काम करते हैं कि एज ट्रायंगल, ध्यान देना, A C B, A dash C B दोनों सिमिलर है, triangle A C B similar triangle A dash C B dash. देखो ये 90 है, ये 90 है, ये, ये और ये वर्टिकली अपोजिट एंगल है, तो ए ए सिमिलरिटी से हमारा सिमिलर होगा। उसे वही हमको प्रूव नहीं करना है, क्योंकि मैथमेटिक्स नहीं बना रहे हैं, तो सीधा सा हमारा है कि ए सी बी और A dash C B dash ये हमारा सिमिलर ट्रायंगल है, क्लियर। तो हमारा यहाँ पे क्या होगा कि सिमिलर ट्रायंगल का जो कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स होता है वो क्या होता है, प्रोपोर्शनल होता है, तो लिख देंगे ए बी बटा ए डैश बी डैश। क्या लिखोगे, देयरफॉर ए बी बटा A dash B dash equal to, ध्यान देना, सी ए बटा सी ए डैश। यहाँ क्या लिखिएगा, सी ए बटा सी ए डैश, ये पहला लिख लो यहाँ पे। फिर से ध्यान देना, हमने कहा ए बी बटा A dash B dash, C A बटा सी ए डैश, क्लियर। इस पॉइंट को तुम एम मान लो, यहाँ पे हम इसको एम मान लेते हैं, ऐसा लिखो ना यहाँ पे, इसको हम, इसको हम एम मान लेते हैं, इस पार्ट को, इसको एम सी बोलेंगे।
लिखो ऑल्सो, यहाँ पे ऑल्सो देखिए triangle M F C similar A dash F B dash. Also देखते हैं कि triangle M F C, M F C similar triangle A dash F B dash, A dash F B dash. Therefore देखो corresponding sides are proportional, M F M C बटा ए डैश बी डैश, तो सी एफ बटा एफ, देखो इसका ये साइड है, इसका ये साइड है, देख लो ना, यहाँ से यहाँ तक साइड इस ट्रायंगल का हुआ, इसका करस्पॉन्डिंग ये हुआ, फिर इसका करस्पॉन्डिंग ये हुआ। क्या लिखेंगे, एम सी बटा A dash B dash, therefore क्या लिखेंगे, एम सी बटा ए डैश बी डैश बराबर सी एफ बटा ए डैश एफ। क्या लिखेंगे यहाँ पे, सी एफ बटा ए डैश एफ। एक चीज़ और बताओ, क्या हमारा ये एम सी और ए बी बराबर है क्या? क्योंकि एक ही पैरेलल लाइन के बीच लाइन परपेंडिकुलर लाइन जो होता है कि पैरेलल लाइन के बीच परपेंडिकुलर लाइन क्या होता है, आपस में बराबर होता है, तो ये और ये बराबर है। इस एम सी को क्या लिख सकते हो, इसको हम लिख सकते हैं इम्प्लाइज, इसको ए बी लिख सकते हैं, ए बी बटा A dash B dash equal to C F बटा ए डैश एफ। देखो ए डैश एफ पूरा में से इतना माइनस करते हैं, ध्यान देना फिर से, ए डैश एफ है तो पूरा ए सी में या सी ए डैश में सी एफ घटा देते हैं। लिखेंगे यहाँ पे C A dash minus C F, C A dash minus C F, ये हमारा दूसरा हो गया। फिर समझना है आप, ए डैश एफ, ये एफ हमारा है, इसे मिस नहीं करना, ये हमारा एफ है, तो ए डैश एफ करें तो पूरा में से इतना माइनस करते हैं, सी ए डैश में से सी एफ माइनस कर देते हैं, हो गया। देखो ये ए बी बटा ए डैश बी डैश है, यहाँ ए बी बटा ए डैश बी डैश है, दोनों बराबर है, तो ये और ये बराबर कर देंगे। लिखते हैं कि from first and second, from first and second we get, पहला और दूसरा देखो, पहला दूसरा में क्या पार्ट है, सी ए बटा सी ए डैश, सी ए बटा C A dash equal to हमारा ये आया, ये आया हमारा सी एफ बटा C A dash minus C F. अब देखना, अब देखो यहाँ पे सी ए माइनस यू है, यहाँ पे इसको साइन कन्वेंशन हमारा सी ए कितना दिया गया है, ये है इम्प्लाइज कर दो, ये लिखो माइनस यू बटा सी ए डैश कितना है, ये भी है, यहाँ चलो सी एफ कितना है, फिर सी एफ एफ है, यहाँ पे एफ लिख दो। फिर हमारा सी ए डैश क्या है, सी ए डैश देखो भी है, यहाँ पे भी लिखो। फिर सी एफ क्या है, सी से एफ, ये क्या है माइनस एफ, क्लियर हुआ। अब इसका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दिए, इसको इससे करो, इससे इसको करो, यहाँ पे लिखो, ये लिखेंगे माइनस यू भी माइनस एफ बराबर भी इंटू एफ कर दो, ये वी एफ हो गया। फिर चलो माइनस यू इंटू भी करो, minus U V minus minus plus U F बराबर करो वी एफ। अब लिखते हैं कि dividing both the sides by U V F, यहाँ पे लिख दो dividing both the sides, both the sides by U V F, U V F से दोनों साइड में भाग देने पर, इधर देखिए minus U V plus U F बटा क्या यू वी एफ बराबर लिखो वी एफ बटा यू वी एफ। एक और काम करो, इसको आगे लेके जाते हैं तो माइनस यू वी बटा यू वी एफ, यहाँ आएगा माइनस यू वी बटा यू वी एफ प्लस लिखो फिर से दिस बाय दिस, यहाँ होगा यू एफ बटा U V F equal to लिखो वी एफ बटा यू वी एफ। अब एक काम करो, देखो हमने कहा दोनों साइड यू वी एफ से डिवाइड करने पे minus U V plus U, U V F, U F बटा यू वी एफ, वी एफ बटा यू वी एफ। देखो माइनस यू वी बटा यू वी एफ लिखा, यू एफ बटा यू वी एफ लिखा, वी एफ बटा यू वी एफ लिखा, जो कैंसिल होता है कैंसिल करो, यू भी यू भी कैंसिल हुआ, U F U F cancel हुआ, V F V F cancel हुआ। क्या बचा यहाँ पे, यहाँ देखना ये बचा हमारा माइनस वन बाय एफ, यहाँ बच गया हमारा माइनस वन बटा एफ, प्लस बचा यहाँ पे वन बाय we, देख लो उधर बचा हमारा वन बाई यू. देखो यहाँ पे एफ बचा माइनस वन बटा एफ, माइनस वन बटा एफ, प्लस वन बटा वी, प्लस वन बटा वी, वन बटा यू, वन बटा यू. तो हमारा एक कम इसको इधर लेके आओ, वन बटा भी माइनस वन बटा एफ, एफ उधर जाएगा, क्या हुआ हमारा वन बटा, ये हमारा प्रूव हो गया। यही हमारा लेंस फार्मूला है। रियल इमेज के लिए ये सीधा करोगे फॉर रियल इमेज। किसके लिए हमने बनाया इसको, फॉर रियल इमेज के लिए बनाया। याद रखना वर्चुअल के लिए भी बना देंगे, क्योंकि वर्चुअल के लिए, के लिए भी क्वेश्चन आता है, आया हुआ है। कनकेव के लिए अभी तक नहीं आया है कभी। कन्वेक्स के लिए रियल के लिए भी पूछा है, वर्चुअल के लिए भी पूछा है, कन्वे-, कनकेव के लिए कभी नहीं आया, कन्वेक्स में ही आया है। एक बार फिर देखो क्वेश्चन क्या था, give derivation for lens formula in convex lens for real image. Real image के लिए हमने बनाया, वर्चुअल के लिए भी बताएंगे। तो पहले देखो कि हमारा A dash B dash A B का रियल इमेज है। फिगर ये हमारा कन्वेक्स लेंस है, ये हमारा सेंटर ऑफ कर्वेचर, कर्वेचर है। सी ए हमारा यहाँ से यहाँ तक ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, इसको यू, यू दिया तो यहाँ माइनस यू हुआ। और यहाँ से हमारा फिर सी से ए डैश है जो इमेज डिस्टेंस है, सी ए डैश को भी लिखा चुकी है, इधर है इस साइड में है तो इस साइड वाले को हम पॉजिटिव लेते हैं। फिर हमारा सी एफ इधर ये सेंटर ऑफ कर्वेचर से फोकस है तो उसके बीच के डिस्टेंस को फोकल लेंथ कहते हैं, जिसको एफ लिखा। तो यहाँ सीधा सा हम देखो कि A C B, A dash C B dash similar है, सिमिलर है तो corresponding side proportional, A B बटा A dash B dash C A बटा सी ए डैश लिख दिया पहला। इसी ढंग से हम कहते हैं कि एम सी एफ या एम एफ सी A dash F C B dash हमारा सिमिलर है, तो ए एफ एम सी बटा A dash B dash C F बटा ए डैश एफ, देख लो लिख दिया। ये एम सी किसके बराबर, एम सी ये और ये बराबर है क्योंकि एक ही पैरेलल लाइन के बीच दो परपेंडिकुलर है, तो दोनों आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। तो यहाँ पे ए बी बटा A dash B dash C F बटा ए डैश एफ को क्या लिखोगे, ए डैश एफ को ये ए डैश है, याद रखना, कंफ्यूज नहीं करना, ये हमारा A dash. A dash F को क्या लिखेंगे, पूरा में से इतना माइनस करेंगे, ए सी में क्या करेंगे, सी एफ घटा देंगे। देखो सी ए डैश में क्या किया, सी एफ घटा दिया। पहला दूसरा देखो ए ए बी बटा A dash B dash, A B बटा ए डैश बी डैश, तो सी ए बटा सी ए डैश और ये बराबर हो गया। Clear. C A, C A क्या लिखे हैं, minus U, C A dash क्या है, वी, सी एफ क्या है, एफ, फिर C F C A dash क्या है, बी। देख रहे हो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन किया, ये किया यहाँ पे, तो साधारण सी बात है। देख लो यहाँ पे दोनों यू वी एफ से डिवाइड किया, यहाँ पे U V F, U V F minus U V बटा यू वी एफ, फिर प्लस यू एफ बटा यू वी एफ, कैंसिल किया, ये आ गया। ये हमारा formula, this is the lens makers formula, यही हमारा है। देख लो एक बार, देखो चलिए हो गया होगा। इसके बाद हम इसका जो वर्चुअल इमेज होता है, हम वर्चुअल इमेज की बात करते हैं। वर्चुअल इमेज देखिए कि वर्चुअल इमेज में हमारा कैसा बनता है, ठीक है। मिटाते हैं इसको हम। चलिए यह फॉर वर्चुअल इमेज की हम बात करेंगे। Lens formula for virtual image, देखिए इसको आराम से कि lens formula for virtual image हमारा क्या होता है उसकी बात हम कर लेते हैं। आप सीधा लिखेंगे lens formula for virtual image, यहाँ सीधा लिख देंगे for virtual image, for virtual image. Virtual image के लिए देखो सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक प्रिंसिपल एक्सिस लेते हैं, क्योंकि यहाँ पहले, पहले लेंस बनाओ, क्योंकि कन्वेक्स लेंस की बात आ रही है। ये हमारा कन्वेक्स लेंस देख लो, ठीक है। एक हम यहाँ पे प्रिंसिपल एक्सिस लेते हैं, ठीक। और वर्चुअल इमेज के लिए क्या करना पड़ेगा कि हमको फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच बॉडी को रखना पड़ेगा, किसी ऑब्जेक्ट को रखना पड़ेगा। कहाँ रखना पड़ेगा, चलो यहाँ पे हम ऑब्जेक्ट को रखते हैं इस जगह पर, ध्यान देना, ये हमारा ऑब्जेक्ट, ये ऑब्जेक्ट है, ये हमारा ऑप्टिकल सेंटर है, ये क्या हमारा, ये ऑप्टिकल सेंटर है। पहले रे ऑफ लाइट इंसिडेंट करेगा यहाँ से, इस पर जाएगा रे ऑफ लाइट, इस जगह देख लेना, ये हमारा रे ऑफ इंसिडेंट करेगा। इंसिडेंट करेगा तो ये क्या होगा कि ये हमारा यहाँ से रिफ्लेक्ट करेगा, ये हमारा रिफ्लेक्ट करेगा, कर गया रिफ्लेक्ट, देख लो ये जहाँ पे काटा इसको फोकस बोलेंगे, फोकस होके जाएगा। दूसरा हमारा ऑप्टिकल सेंटर से जाएगा, ये ऐसा जाएगा यहाँ से, दूसरा कहाँ से जाएगा, इस जगह से जाएगा, ये जाएगा तो सीधा, ये भी सीधा निकले, एक मिनट, ये भी हमारा एकदम सीधा निकलेगा, इस ढंग से निकलेगा, कोई कहने नहीं, देख रहे हो कि इस ढंग से जा रहा है हमारा। अब इसको पीछे की तरफ बढ़ाओ, बढ़ाओ पीछे की तरफ, इसको देख लो, ये हुआ, ऐसे आराम से बनाओ, देख लो, ये हुआ एक हमारा, देख लो यहाँ से जा रहा है। हमारा इमेज कहाँ पे बन रहा है, इस लेंस के सामने बन रहा है, ये देखो ये इमेज है, ये हमारा इमेज बन गया, ये हमारा वर्चुअल इमेज है, किसका, लेंस का। ये हमारा ए बी ऑब्जेक्ट था, ए से बी, और ये हमारा ए डैश, ये हमारा बी डैश इमेज, ठीक है। अब यहाँ से एक से देखो कि ये जो पार्ट यहाँ से यहाँ तक है, ये हमारा क्या है, ये हमारा यू है। फिर ये देखो यहाँ इमेज है ना, ये रखो, ये वाला पार्ट, ये हमारा भी हो गया, यहाँ से यहाँ तक देख लो, ऑप्टिकल सेंटर से लेके ए तक। फिर आप ये देखिए कि ये हमारा फोकस है, मतलब फोकल लेंथ हमारा हो गया, जैसे इसको निकालिएगा ये हमारा फोकल लेंथ हो गया, ये हमारा क्या है यहाँ से, ये हमारा फोकल लेंथ। अब समझना थोड़ा सा, यहाँ पे सीधा सा लिखेंगे, समझना कि कहाँ पे रखोगे बॉडी को पहले, एफ डैश, यहाँ बॉडी को हम एफ डैश और सी के बीच रखेंगे तो पता होगा आपको कि जब लेंस में वर्चुअल इमेज कब बनता है कन्वेक्स लेंस में, जब किसी ऑब्जेक्ट को हम एफ डैश और सी के बीच रखते हैं। बोलो एफ डैश क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि इसमें दो सेंटर ऑफ कर्वेचर होते हैं ना, जैसे ये बता रहे हैं ना, तो इसका एक इधर आ जाएगा, फिर ये आ जाएगा, तो इसमें एक सी वन, फिर ये सी टू, फिर ये आर वन, फिर ये R two and so on, ठीक है, जानता होगा इसको, ज़्यादा फोकस इस पर नहीं करना है। मैन हमारा देखना है यहाँ पे कि सीधा लिखेंगे A dash B dash the the virtual image of object A B, यहाँ लिखेंगे A dash B dash is the virtual image, is the virtual image of an object, of an object A B, A B object का A dash B dash virtual image. यहाँ सीधा लिखेंगे फ्रॉम फिगर, फिर चलो यहाँ पे फ्रॉम फिगर करो, फ्रॉम फिगर, फिगर पे चलो, सी से ए क्या करोगे, यहाँ लिखेंगे ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, यहाँ लिखो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमारा सी ए है, सी ए बराबर क्या होगा, माइनस यू, क्योंकि इस साइड में एक बार फिर बता रहे हैं, इसको यदि हम ओरिजिन मानते हैं तो इधर हमारा पॉजिटिव होता है, इधर क्या होता है निगेटिव, तो इसके इधर जितना भी होगा निगेटिव होगा, इधर क्या होगा पॉजिटिव होगा। तो सी ए क्या है, object distance minus U, C से ए डैश इमेज डिस्टेंस है। अगला लिखते हैं हम इमेज डिस्टेंस, इमेज डिस्टेंस मतलब ये सी ए डैश, ये क्या होगा, ये माइनस भी होगा, C A dash minus B. Focal length हमारा C F, focal length, focal length ये सी एफ हुआ, इसको हम लोग एफ बोलेंगे क्योंकि ये इस साइड है तो प्लस, क्लियर। अब फिगर से चलो कि triangle A dash C B dash similar हमारा ए सी बी, समझ रहे हो। यहाँ पे हमारा ट्रायंगल क्या है, ट्रायंगल देखना हमारा यहाँ पे दो तरीके से हम इसको कर सकते हैं, या तो हम डायरेक्ट इसको कर देंगे, इसको एम मान लो, इस पार्ट को एम, एम सी एफ कर सकते हैं, इसको एम सी एफ कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, देख रहे हो हमारा A dash B dash C, और हमारा इसको हम इसको भी कर सकते हैं A dash B dash C. और एक हमारा देखो इसमें दो ट्रायंगल आपको लेना पड़ेगा, एक हमने इसको बनाया A dash C B dash, एक बनाया ए सी बी डैश, एक हुआ। दूसरा ट्रायंगल आप जो इसमें लेंगे, दूसरा ट्रायंगल कौन सा लेंगे पहले देखना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे बता सकते हैं यहाँ पे कि एक हमारा A dash F B dash और इसको ले लेंगे इस पार्ट को एम सी, ये सी हमारा ऑप्टिकल सेंटर, यहाँ पे ये ऑप्टिकल सेंटर है, ये हमारा होगा एम सी एफ। पहले एक काम करो, A dash B dash triangle A dash C B dash, A dash C B dash, A dash C B dash similar triangle A C B, A C B, therefore क्या करोगे, ए डैश बी डैश बटा A B, A dash B dash बटा A B equal to A dash C बटा ए सी। क्या लिखेंगे, ए डैश सी बटा ए सी, ये हमारा पहला हो गया, क्लियर है। फिर चलो A dash C B dash और ए सी बी को हम सिमिलर किया तो दिस बटा दिस, ये दिस बटा दिस, पी बटा माने ये ए डैश बी डैश बटा A B, A dash C बटा ए सी, ए डैश हमारा ये।
ठीक। सिमिलरली ऑल्सो फिर लिखते हैं कि also triangle A dash F B dash, यहाँ फिर लिख रहे हैं also triangle A dash F B dash, similar triangle M F C, M F समझना ध्यान से, A dash F B dash और हमारा एम सी एफ या एम एफ सी। तो यहाँ पे क्या होगा, देयरफॉर होगा A dash B dash A dash B dash बटा एम सी बटा M C equal to A dash F, यहाँ लिखो ए डैश एफ बटा लिखो इस ट्रायंगल में सी एफ, यहाँ पे लिखोगे सी एफ, क्लियर। चलो यहाँ फिर नेक्स्ट चलते हैं हम लोग, यहाँ लिखेंगे ए डैश बी डैश। एक चीज़ बताओ, क्या ये एम सी और ए बी बराबर है? एकदम बराबर है, क्योंकि दोनों पैरेलल है तो ये लाइन है हमारा। तो क्या लिखोगे यहाँ पे, ए बी लिख देंगे एम सी को, फिर यहाँ ए डैश एफ लिख सकते हैं। ए डैश एफ तुम्हारा देखो, ए डैश एफ को क्या लिखोगे, A dash C plus C F, A dash F this plus this लिखोगे, या ए डैश एफ हमारा है A dash C plus C F, यहाँ पे क्या लिखोगे, यहाँ लिखेंगे A dash C plus C F बटा सी एफ, इसको तुम दूसरा ले लो, क्लियर है। फिर ध्यान देना, हमने कहा A dash F A C plus C F, A dash C plus C F, A dash C plus C F और सी एफ जो है लिख दिया। ये भी देखो, पहला हमारा ए डैश बी डैश बटा A B, A dash B dash A B, first और सेकंड से करेंगे from equation first and second, from first and second we get, हम लोग क्या पाते हैं देख लो, ये हमारा होगा ए डैश सी बटा ए सी, यहाँ हमारा होगा ए डैश सी बटा ए सी बराबर क्या रह गया यहाँ पे A dash C plus C F, यहाँ होगा हमारा A dash C plus C F बटा सी एफ। ध्यान देना यहाँ पे, यहाँ देखना पहला में क्या है, पहला में ए डैश बी डैश है, फिर ये दूसरा में भी ए डैश बी डैश है, तो ये दोनों आर एच एस बराबर है, तो इसका एल एच एस बराबर है तो आर एच एस बराबर हो जाएगा, राइट हैंड साइड बराबर होगा। तो लिखेंगे A dash C, A dash C बटा ए सी पहला। दूसरा क्या है, दूसरा हमारा यह है A dash C plus C F, A dash C plus C F बटा सी एफ, क्लियर। अब एक काम करो, यहाँ पे जो हमने यहाँ पे लिखा है डायरेक्ट लिखा है। अब देखिए ए डैश सी कितना है, देखो ए डैश सी कितना है, भी है, माइनस भी है, लिखोगे माइनस बी बटा, फिर हमारा क्या है ए सी है, देखो ए सी है, you minus you है, यहाँ पे माइनस you करो, इक्वल टू करो A dash C plus C F, A dash C हमारा ए डैश सी तो माइनस बी है, यहाँ करो plus C F plus C F, C F क्या है प्लस एफ करो बटा फिर हमारा सी एफ है तो सी एफ को एफ लिखते हैं, एफ। एक बार फिर देखना A dash C, A dash C कितना हमारा है Minus V, minus V, C F, C F कितना है, प्लस एफ, प्लस एफ। फिर हमारा सी एफ कितना है, सी एफ एफ, क्लियर। अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दो, यहाँ पे लिखो तुम इसको लिखो ये माइनस वी एफ बराबर ये लिखो माइनस यू गुना इतना करो माइनस यू, यहाँ पे लिखो माइनस भी प्लस एफ। फिर चलो देख रहे हो यहाँ पे minus U V minus V plus F कर दिया, ऐसा किया। यहाँ लिखो minus V F equal to minus minus plus U V, फिर देखो प्लस माइनस प्लस माइनस क्या होता है माइनस, ये लिखेंगे माइनस यू एफ। अब देखो यहाँ के plus U V minus U F, अब क्या है dividing both the sides by U V F, ये तरीका इसका है। फिर से देखो यहाँ पे, यहाँ पे लिखेंगे dividing both the sides, dividing both the sides by U V F, U V F से दोनों साइड में डिवीजन करने पे लिखिए माइनस वी एफ बटा यू वी एफ, क्लियर है। फिर इधर भी डिवाइड करेंगे, ये लिखेंगे हम यहाँ पे यू वी है माइनस यू एफ है बटा क्या करोगे यू वी एफ, दोनों साइड यू वी एफ से डिवाइड करना है। फिर यहाँ पे चलो इसको फिर आगे बढ़ा रहे हैं, ये लिख रहे हैं कि माइनस वी एफ बटा ये लिखेंगे U V F equal to U V बटा यू वी एफ होगा। यहाँ पे यहाँ क्या लिखिएगा, यहाँ लिखेंगे यू वी बटा यू वी एफ माइनस फिर लिखेंगे यू एफ बटा U V F, U F बटा यू वी एफ. ध्यान देना है आप, वी एफ और वी एफ कैंसिल हुआ, देख रहे हो, यू वी और यू भी कैंसिल हुआ, यू एफ और यू एफ कैंसिल हुआ, क्लियर। बच क्या रहा है यहाँ, जो बच रहा है हमारा देख लो minus N one by F, ये हमारा हो रहा है, यहाँ बच रहा है माइनस वन बटा एफ इक्वल टू लिखो, यहाँ देखो माइनस वन बटा एफ, यहाँ वन बटा एफ है और वन बटा बी है। देखो माइनस वन बटा यू बचा है, नॉट एफ. क्या बचा यहाँ पे, यहाँ बचा माइनस वन बटा यू, देख लो माइनस वन बटा यू, यहाँ क्या है वन बटा एफ, यहाँ पे क्या है, यहाँ है वन बटा एफ। ये देखो माइनस वन बटा भी, माइनस वन बटा बी, बी को इधर ले आओ तो क्या रहा यहाँ पे वन बटा भी माइनस वन बटा यू बराबर वन बटा एफ। ये हमारा फिर से फार्मूला हमारे सामने है। ये हमारा था वर्चुअल इमेज के लिए, इसके पहले मैंने रियल इमेज के लिए बताया। एक बार और देख लो, यह हमारा हमने देखा कि यह हमारा कन्वेक्स लेंस है, फोकस और जब वक्ता फोकस और जब सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच हम ऑब्जेक्ट को रखते हैं तो उसका वर्चुअल इमेज बनता है। पता होगा आपको, तो ए बी का वर्चुअल इमेज क्या है, ए डैश बी डैश हमारा है, क्लियर है। अब यहाँ पे हमको लेंस फार्मूला प्रूव करना है, that is one by V minus one बटा यू बराबर वन बटा एफ हमको निकाल के दिखाना है। तो हमने कहा यहाँ पे दो ट्रायंगल में लिया, ए डैश A dash C B dash में और ए सी बी को हमने सिमिलर किया, देख लो सिमिलर किया तो ए डैश बी डैश बटा A B, A dash C बटा ए सी कर दिया। दूसरी बात, दूसरा हमने A dash F B dash, देखना A dash F B dash और सी एफ एम को सिमिलर किया तो हमारा ए डैश बी डैश बटा M C, A dash F बटा C F, A dash F बटा सी एफ। तो एम सी जो हमारा ये पार्ट जो है ये तो ए बी के बराबर है, क्योंकि एक ही पैरेलल लाइन के बीच है, तो ये और ये बराबर ए बी और A dash F, A dash F यहाँ से लेके यहाँ तक को A C plus C F माने A dash C plus C F, A dash C plus C F, नीचे सी एफ है। अब कुछ नहीं किया, ए बी बटा A, A dash B dash बटा ए बी यहाँ भी है, ए डैश बी डैश बटा ए बी यहाँ भी है, तो हमारा आर एच एस जो होगा ये और ये बराबर हो जाएगा, बराबर कर दिया। या कुछ नहीं, सारा वैल्यू हम यहाँ पे रखते चले गए, दैट्स ऑल, हमारा ये इक्वेशन आ गया। ये भी लगातार पूछता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप बढ़िया से ध्यान से देखो और बनाओ, देखो देख लो एक बार। चलिए हो गया आपका। इसके बाद हमारा इस टर्म के बाद हमारा एक मैग्निफिकेशन इसमें भी आता है, लेंस में भी मैग्निफिकेशन आता है, उसको बता लें हम। मैग्निफिकेशन इन लेंस रियल में भी हो सकता है, वर्चुअल में भी आ सकता है। उसका मैग्निफिकेशन को उसके पहले मैंने मिरर फार्मूला में आपको बताया था, मिरर फार्मूला में मैग्निफिकेशन का प्रूफ बताया था। और यहाँ भी देखो कि मैग्निफिकेशन इसमें भी बना सकते हैं, उसमें भी, दोनों में, रियल में भी वर्चुअल में भी, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। देख लो पहले, देखो यहाँ मैग्निफिकेशन, ये टर्म आया हमारा मैग्निफिकेशन। तो मैग्निफिकेशन को हम स्मॉल एम से डिनोट करते हैं, ध्यान देना, लेंस के लिए, in a lens, magnification in a lens. तो हमारा कनकेव लेंस, कन्वेक्स लेंस या उधर कनकेव मिरर, कन्वेक्स मिरर का जो मैग्निफिकेशन था, या हमारा कन्वेक्स लेंस और कनकेव लेंस का जो मैग्निफिकेशन होगा सेम ही रहेगा। फार्मूला में कोई दिक्कत नहीं है। जैसे हमने कन्वेक्स फार्मूला के लिए, कन्वेक्स लेंस के लिए हमने वन बटा वी माइनस वन बटा you one बटा एफ प्रूव किया, उसी ढंग से कनकेव के लिए भी हमारा वन बटा वी माइनस वन बटा you one बटा एफ होगा। तो आपने अभी देखा कि रियल इमेज के लिए भी वो था और वर्चुअल के लिए भी, फार्मूला में कभी कोई अंतर नहीं होता है। तो यहाँ पे देखिए मैग्निफिकेशन एम क्या होता है, तो याद रखना कि मैग्निफिकेशन जो होता है ना, तो साइज ऑफ इमेज बटा साइज ऑफ ऑब्जेक्ट क्या होता है, साइज ऑफ इमेज बटा साइज ऑफ ऑब्जेक्ट।
size of object, ये हमारा फॉर्मूला है इसका। तो इस फिगर से यदि हम चले जाएं कि हमारा एम होता है size of image, size of object, distance of image, distance of object. इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, डिस्टेंस ऑफ इमेज बटा distance of object. Distance similar triangle से हो जाएगा, डिस्टेंस ऑफ इमेज बटा distance of object, distance of object. अब समझना है फ्रॉम फिगर, चलो फ्रॉम फिगर आप चलो मैग्निफिकेशन में, तो size of image A dash B dash बटा ए बी। चलो यहाँ देखिए फ्रॉम फिगर चलते हैं, फ्रॉम फिगर, फ्रॉम फिगर चलो, एम हमारा है ए डैश, या इसको रहने दो कि height of image height of object. चलो यहाँ चलते हैं कि height of image height of object, या क्या लिखोगे ए डैश बी डैश बटा ए बी इक्वल टू क्या लिखोगे, distance of image C A बटा distance object C, C A dash बटा सी ए। यहाँ क्या लिखोगे, सी ए डैश बटा सी ए लिखोगे, इसको भी भूल जाओगे, ये सी ए डैश बटा सी ए। पहले ये बताओ हमारा दोनों ऊपर है, यदि हमारा ये हमारा देखो कोऑर्डिनेट सिस्टम है तो ऊपर क्या होता है, यदि यहाँ पे रहे, यहाँ पे रहे, यहाँ पे रहे, सारे के सारे क्या होंगे, प्लस होंगे। ये भी इसके ऊपर है, ये भी इसके ऊपर है, दोनों हमारा प्लस है। इसको क्या लिख देंगे, इसको लिखेंगे height of image height of object. यहाँ पे देखना C A dash, C A dash क्या है, माइनस बी है। फिर हमारा सी ए क्या है, माइनस you है। क्या देख रहे हो, बी बटा यू. लेकिन height of image height of object किसका फॉर्मूला है, मैग्निफिकेशन का है। तो that is हम लोग क्या लिखेंगे, एम बराबर क्या हो जाएगा, बी बटा यू हमारा प्रूव हो जाएगा, बी बटा यू। अब ध्यान देना यहाँ पे बी बटा यू हमारा मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला होगा। इट हैज़ नो यूनिट, क्योंकि ये हमारा डिस्टेंस है, ये भी हमारा डिस्टेंस है, तो इसके बारे में क्या लिखेंगे, magnification has no unit, it has no unit, इसके पास कोई यूनिट नहीं होता। अब एक बार और देखना तुम, in a convex lens, in a convex lens, तो कन्वेक्स लेंस में तुम ये देखना कि हमारा हाइट जो इमेज का है बड़ा हो सकता है ऑब्जेक्ट से, या हाइट ऑफ इमेज हमारा ऑब्जेक्ट के बराबर हो सकता है, या हाइट ऑफ इमेज ऑब्जेक्ट के हाइट से छोटा हो सकता है। तीन कंडीशन आता है। कन्वेक्स लेंस में इमेज हमारा बड़ा होता है या बराबर होता है ऑब्जेक्ट के, या लेस देन होता है। तो यहाँ पे यदि हम ऐसा लिख दें कि हाइट ऑफ इमेज बटा हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, इधर डिवाइड करते उधर भी डिवाइड कर दें, height of object height of object, कोई दिक्कत तो नहीं शायद है।
अरे हमने इसको इधर भी हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट से डिवाइड किया, इधर भी हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट से डिवाइड किया, ठीक है। वही हाल यहाँ करते हैं, height of image, height of object, इधर भी वही करो, कोई परेशानी नहीं होगी इसमें। फिर यहाँ पे height of image, height of object, जो फार्मूला है लेस देन यहाँ पे है height of object, height of, क्या इसमें कोई दिक्कत है? दोनों साइड हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट से डिवाइड किया, यदि कैंसिल हो गया तो फिर वही बच गया हमारा, कोई दिक्कत नहीं। हमने क्यों किया ये देखना है। इसको हम लोग क्या एम बोलते हैं, ये एम होगा, बड़ा क्या ये कैंसिल होगा तो बड़ा किससे, वन से। यहाँ देखो ये हमारा फिर एम है, एम बड़ा के बराबर किसका, एक का। फिर ये क्या है, ये हमारा एम है, छोटा किससे, एक। तुमने क्या देखा कि हमारा कन्वेक्स लेंस में मैग्निफिकेशन एक से बड़ा हो सकता है, एक के बराबर होता है या एक से छोटा हो सकता है। फिर से सुनना, कन्वेक्स लेंस में इमेज या कन्वेक्स लेंस का जो मैग्निफिकेशन होगा वो एम से बड़ा हो सकता है, एम के बराबर हो सकता है या एम से छोटा हो सकता है। और यहाँ पे इन ए कनकेव लेंस, यहाँ सीधा लिखेंगे इन ए कनकेव लेंस। तो कनकेव लेंस की बात करेंगे ना, तो कनकेव लेंस में हमारा हाइट ऑफ इमेज ऑब्जेक्ट से हरदम छोटा होता है या कभी बड़ा नहीं होता। मिरर का ठीक रिवर्स है, मिरर में कन्वेक्स मिरर में कभी बड़ा नहीं होता था, कभी छोटा, हरदम छोटा ही रहता था। उसी प्रकार से कनकेव लेंस में इमेज की हाइट ऑब्जेक्ट से कभी बड़ी नहीं होती, हरदम छोटा होता है। तो that is हमारा एम लेस देन वन। ये हमारा किसके लिए, ये हमारा कन्वेक्स लेंस के लिए। क्लियर हुआ? कन्वेक्स सॉरी ये कनकेव लेंस के लिए। कन्वेक्स लेंस में तुमने क्या देखा, एम एक से बड़ा हो सकता है, एम मतलब मैग्निफिकेशन, या एक के बराबर हो सकता है, या एम जो है एक से छोटा हो सकता है। लेकिन कन्वेक्स लेंस के लिए क्या होगा, कन्वेक्स सॉरी कन्वेक्स के लिए हमने कहा एम बड़ा हो सकता है, एम बराबर हो सकता है, एम छोटा हो सकता है, लेकिन कनकेव के लिए magnification is always less than that of one, one से हरदम छोटा होता है। एनालिसिस करो, देख लो एक बार। चलिए अब इसको मिटाते हैं। इसके बाद हम पावर ऑफ लेंस की बात करते हैं। पावर ऑफ लेंस, इसमें एक पार्ट आएगा तुम्हारा कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस, जिसमें पावर की बात करेंगे कि लेंस को कंबाइन क्यों करते हैं, उसमें कैसे क्वेश्चंस आते हैं। और हमको लगता है कि शायद आप लोग साथ साथ पैदल पैदल ही इसको करते होंगे, और कोशिश करो पूरा का पूरा कर लो, फिर देखना। यहाँ पे पावर ऑफ लेंस की बात कर रहे हैं। यहाँ पे पहले देखो कि पावर ऑफ लेंस होता क्या है, क्षमता, लेंस की शक्ति। यहाँ पे हमारा है power of lens, power of lens.
इसको हम लोग पी से डिनोट करते हैं। अब यहाँ पे किसी भी लेंस की पावर से देखो, जनरली हम लोग जो पढ़ते आए हैं या जनरली जो बच्चे कहते हैं क्या कि reciprocal of focal length, focal length के व्युत्क्रम को पावर ऑफ लेंस कहते हैं। तो डिफिनीशन नहीं है, ये मैथमेटिकल अप्रोच है। ये फार्मूला है कि पी बराबर वन बटा एफ। ये रियलिटी क्या है कि इसका जो हम डिफिनीशन देंगे ना, तो सीधा डिफिनीशन में क्या दोगे यहाँ पे कि the ability of lens, the ability of a lens to converge beam of light, converge the ability of a lens to converge a beam of light, beam of light falling on the lens, beam of light falling on the lens is called power of lens, is called power of lens. Definition यही हमारा हुआ, पावर ऑफ लेंस। समझना इस चीज़ को। हमने कहा कि the ability of a lens to converge a beam of light falling on the lens, lens में पड़ने वाले beam of, beam of light को, लेंस पर फॉल होने वाले बीम ऑफ लाइट को कन्वर्ज करने की जो किसी लेंस की, कन्वर्ज मतलब क्या, जमा, एक जगह संचित करना, एक ही जगह जमा होने का जो, करने का जो एबिलिटी होती है, उसकी जो क्षमता होती है, उसको क्या कहते हैं हम लोग। फिर एक बार सुनो, हमने कहा था ability of a lens to converge the beam of light falling on it is called power of lens. तो सीधा हमने क्या कहा कि, कि लेंस पर पड़ने वाले बीम ऑफ लाइट को कन्वर्ज करने की लेंस की एबिलिटी को क्या कहते हैं, लेंस की क्षमता कहते हैं। कोई भी लेंस जो है किसी, जैसे कि हाउ मच एक्सटेंट, कोई विजन जो है, क्लैरिफिकेशन जो क्लियर, क्लियरेंस है वो कितना ज़्यादा है, ये लेंस की क्षमता होती है। वो कैसे होगा जब बीम को कन्वर्ज करेगा, समझना। लेंस की क्षमता को हम कैसे देखेंगे कि उसकी पेनिट्रेटिंग पावर जो है कि how much extent the lens जो है रे ऑफ लाइट को कन्वर्ज करता है, या उसको पेनिट्रेशन पावर कितना ज़्यादा, वो कितनी क्षमता है उसको इंटेंसिटी को बढ़ाने की, तो वो क्या कहते हैं, उसको हम लेंस का पावर कहते हैं। और लेंस का पावर जो है, लेंस को कंबाइन हम इसीलिए करते हैं कि टू इंक्रीज द मैग्निफिकेशन। याद रखना, हम बाद में पढ़ाएंगे कि लेंस को कम कंबाइंड करते हैं। तो पहला सवाल उठता है कि कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस आखिर होता क्या है, क्यों है, तो उसमें हम देखेंगे कि, कि मैग्निफिकेशन को इंक्रीज करना है या क्लियर इमेज को देखना है या फिर एबरेशन को मिनिमाइज करना है। एबरेशन टर्म तुमको पता नहीं होगा, वो बताएंगे हम आपको। यहाँ पे देखिए, आगे हम बोलते हैं कि रेसिप्रोकल ऑफ फोकल लेंथ। फिर अगला हमारा क्या है, reciprocal of focal length. Reciprocal of focal length is power of lens. Power of lens का जो फोकल लेंथ को जो उल्टा होता है वो पावर ऑफ लेंस होता है। That is क्या लिखोगे, that is लिखेंगे P इक्वल टू वन बटा एफ। ये फार्मूला हो गया, बहुत ही पॉपुलर फार्मूला है। यहाँ पे चलो एस आई यूनिट की बात करते हैं। एस आई यूनिट देखो तो वन बटा एफ, एफ का मीटर होता है तो इसको वन बटा मीटर लिखेंगे, या यही हमारा क्या कहलाएगा, पर मीटर कहलाएगा। इसी को हम मीटर माइनस वन लिखेंगे, या इसी को हम लोग डायोप्टर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, डायोप्टर बोलते हैं। क्लियर, डी से डिनोट करते हैं। याद रखना इसको, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, फिर यहाँ पे देखो if F be in centimetre, F be in centimetre then हमारा पी जो होगा ना हंड्रेड बटा एफ हो जाएगा। देख लो ध्यान से, तो एफ सेंटीमीटर है तो हम मीटर है ना तो वन बाई हंड्रेड कर देंगे वहाँ पे, तो हमारा सीधा सा क्या आ जाएगा, हंड्रेड बाई एफ। अब यहाँ पे एक चीज़ देख लो, लिखते हैं कि इफ, अ, पावर हमारा निगेटिव है, पावर निगेटिव मतलब एफ निगेटिव है। इफ पावर बराबर निगेटिव, that is क्या निगेटिव, that is F हमारा क्या है निगेटिव। तो लेंस कौन सा है, कनकेव है, ध्यान देना लेंस कौन सा हमारा है, कनकेव है। समझना यहाँ पे हमने कहा कि यदि पावर निगेटिव है, चश्मे का पावर किसी का निगेटिव आ रहा है, समझ लेना को कनकेव लेंस लगाया हुआ है, एफ निगेटिव हुआ। दो ढंग से क्वेश्चन पूछता है कि यदि एफ निगेटिव हो तो कौन सा लेंस है, वो कनकेव लेंस है, पावर निगेटिव। दूसरा लिखते हैं इफ पावर हमारा चश्मे का पावर पॉजिटिव है, तो अर्थात या that is लिखते हैं हम लोग एफ हमारा क्या हुआ, पॉजिटिव हुआ। जैसे ही एफ पॉजिटिव हुआ कौन सा लेंस हो गया, ये कन्वेक्स लेंस हो गया। समझ में आया? और ये भी क्वेश्चन पूछता है, ये भी इम्पोर्टेंट तुम्हारा है, ये भी इम्पोर्टेंट। समझ में आया? देख लो एक बार इसको आराम से देखो। तो यहाँ पे देखा तुमने कि मैंने लेंस फार्मूला बताया। लेंस फार्मूला पहला हमने रियल इमेज के लिए बताया वन बटा भी माइनस वन बटा वन बटा एफ। फिर वर्चुअल के लिए हमने बताया तो वही हालत है वर्चुअल और रियल में। फिर मैग्निफिकेशन की बात की हमने, और उसके बाद तुम्हारा पावर ऑफ लेंस, ये छोटा क्वेश्चन में तुमको आता है और इम्पोर्टेंट टर्म है, ये इम्पोर्टेंट कंटेंट है तुम्हारा लेंस का, लेंस का इम्पोर्टेंट कंटेंट पावर है, और इसको आप लोग देख लीजिए। ठीक है, चलो।
इसके बाद हमारा नेक्स्ट में इसको हम देख लेते हैं और नेक्स्ट वीडियो हम डालेंगे ना, कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस डालेंगे कि जब दो कन्वेक्स लेंस को मिला दें या एक कन्वेक्स एक कनकेव लेंस हो, तो कन्वेक्स और कनकेव लेंस का कॉम्बिनेशन तुम्हारा 2019 में CBSE में आया है। और दो कन्वेक्स लेंस को हम कंबाइंड करते हैं तो उसका इफेक्टिव फोकस क्या होता है, ये बिहार बोर्ड में पाँच सात बार आया है, तो उसको हम देखेंगे नेक्स्ट क्लास में। तब तक आज के लिए इतना ही रहेगा और इसको पढ़ते रहिए लगातार, ठीक है। Good night, all the best.